हेलो फ्रेंड, स्वागत है इस नए वीडियो में। दोस्तों, आपके पास भी यदि वीवो का Y12s है दोस्तों और उसमें आपका Frp लगा हुआ है, Frp आपको अनलॉक करना है, तो ये वीडियो आपके लिए दोस्तों। इस तरह से आप चेक बॉक्स को जब आप टिक करके आगे जाएंगे तो आपका वहाँ पे जो Frp है जो है वो मांगेगा, तो उसी को इस वीडियो में अनलॉक करके दिखाएंगे दोस्तों। तो दोस्तों चैनल पर यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह जानकारी से रिलेटेड वीडियो अपलोड हो तो आपको मिल सके। इस तरह से दोस्तों आपको यहाँ पे वाईफाई में यहाँ पर आपको जाके यहाँ पर आपको, आपको नेट को यहाँ पे कनेक्ट करना है, तब आपको यहाँ पर इस तरह से आपका इंटरफेस आएगा और आपको यहाँ पे कुछ टाइम लगेगा और आपको यहाँ पे डोंट कॉपी जाके वहाँ पर जैसे ही आप मेल आईडी का ऑप्शन में जाएंगे दोस्तों, इस तरह से ये चेकिंग इन्फो लेगा और आपको यहाँ पे मेल आईडी में आपको यहाँ पर लेके जाएगा। तो इस तरह से जैसे ही यहाँ पे जाएंगे दोस्तों, यहाँ पे जो आपका पहले जो मेल आईडी था वहीं आपको इंटर करने के लिए यहाँ पे बोला जाएगा, जो आपको पता नहीं है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको Frp Unlock करके हम आपको दिखाएंगे जो आपको पता नहीं है और बिना आपको, अ, मेल आईडी का कैसे आप इसको आप लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे पहले वॉल्यूम अप एंड डाउन दोनों बटन को एक साथ आपको प्रेस कर, करके रखना है दोस्तों। यहाँ पे जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पे टर्न ऑन है, टर्न ऑन को करना है। उसमें फिर से आपको दोस्तों सेम उसी को वॉल्यूम अप एंड डाउन को प्रेस करके रखना है। तो यहाँ पे आपका टॉक बैक जो है दोस्तों यहाँ पे आपका, आपका ऑन हो जाएगा। यहाँ पर ऑन होने के बाद यहाँ पर इस तरह का आपका इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यहाँ पर आपको राइट चिन्ह जो रहता है इस तरह से आपको यहाँ पर ऐसे करना है ड्रॉ। यहाँ पर आपको इस तरह से आपको यहाँ पर ड्रॉ करना है दोस्तों। ड्रॉ करने के बाद यहाँ पर आपको डबल टैप करना है, अलाउ करना है और यहाँ पर आपको नीचे में सिंगल टच करना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको यूज वॉइस रिकमेंड में सिंगल टच करना है और यहाँ पर आपको डबल टैप करना है। यहाँ पर डबल टैप करना है दोस्तों। और डबल टैप जैसे ही करेंगे यहाँ पर बोलना है open Google assistant, open Google assistant बोलना है दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर यूज विदाउट अकाउंट जो है उसको आपको करना है दोस्तों। और यहाँ पर आपको power on off button sorry volume up and down को आपको प्रेस करके रखना है। तो अब आपका यहाँ पे टॉक बैक जो है दोस्तों यहाँ पर आपका ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको आगे जाना है, इसको क्लोज कर देना है और आपको यहाँ पर बोलना है ओपन सेटिंग, ओपन सेटिंग बोलना है दोस्तों। तब यहाँ पर आपका सेटिंग जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा। और सेटिंग यहाँ पर ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे जाना है और नीचे जाने के बाद यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑप्शन का, वहाँ पे जाना है, रीसेट ऑल सेटिंग पे जाना है दोस्तों। यहाँ पर रीसेट ऑल सेटिंग यहाँ पर करना है, रीसेट ऑल सेटिंग को यहाँ पर कर देना है। रीसेट ऑल सेटिंग को आप जैसे ही करेंगे दोस्तों यहाँ पर कुछ टाइम लेगा और आपका जो भी यहाँ पर सेटिंग है दोस्तों वो सारा को ये रिस्टोर कर देगा। तो इस तरह से आपका कुछ देर इसमें टाइम लगता है दोस्तों। तो यहाँ पर हम आपको दिखाते हैं कि किस तरह से आपका ये रिस्टोर करता है। यहाँ पे वीवो का लोगो है वो सबसे पहले आएगा दोस्तों, फिर आपको यहाँ पर कुछ देर वेट करना पड़ेगा। जो रिस्टोर का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। तो इसके बाद यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट देख सकते हैं, यहाँ पर रिस्टोर इस तरह से आपका आएगा। और उसके बाद दोस्तों हम आपको डायरेक्ट जो Frp का ऑप्शन है वहाँ पे लेके चलते हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इस तरह से दोस्तों फिर से आपका जब है इस तरह से मोबाइल आपका जब ऑन हो जाएगा, खुलेगा, फिर से आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना है दोस्तों। यहाँ पे चेक बॉक्स को टिक करना है और यहाँ पे आगे जाना है। फिर से चेक बॉक्स को टिक करके यहाँ पे आगे जाना है दोस्तों। यहाँ पर फिर से यहाँ पे आपको चेक बॉक्स को टिक करना है और आगे जाना है यहाँ पे। फिर उसके बाद यहाँ पे आपको वाईफाई को यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे कनेक्ट कर लेना है नेट को। और उसके बाद आपको यहाँ पे एक बार बैक कर देना है और वॉल्यूम अप एंड डाउन दोनों को दोस्तों आपको फिर से एक बार प्रेस करके रखना है। और यहाँ पर आपका जैसे ही प्रेस करेंगे टर्न ऑन लिखा हुआ आएगा, टर्न ऑन कर देना है। फिर से आपको यहाँ पर वॉल्यूम अप एंड डाउन दोनों को आपको प्रेस करके रखना है दोस्तों। तो आपका यहाँ पे टॉक बैक जो है आपका यहाँ पे ऑन हो जाएगा और इस तरह से आपका इंटरफेस आएगा। डबल टैप करके अलाउ कर देना है दोस्तों। और फिर से आपको यहाँ पर इस तरह से आएगा तो आपको फिर से यहाँ पर राइट चिन्ह है, इस तरह से आपको यहाँ पर करना है दोस्तों। इसको जैसे ही करेंगे दोस्तों फिर से यहाँ पर आपका आएगा। यहाँ पर आपको नीचे में जो है डबल सिंगल टैप करना है और यहाँ पे आपको डबल टैप करना है और यहाँ पे फिर से बोलना है open Google assistant, open Google assistant ये आपको बोलना है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका इस तरह से इंटरफेस आपका ओपन हो जाएगा। फिर वॉल्यूम अप एंड डाउन इसको आपको दोनों को प्रेस कर देना है तो आपका टॉक बैक जो है आपका ऑफ हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर जो माइक का ऑप्शन है वहाँ पर आपको टच करना है और ओपन क्रोम बोलना है, ओपन क्रोम बोलना है दोस्तों। और आपको यहाँ पर एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू है, यहाँ पर आपको टच करना है, अभी आपको नो thanks पे करना है। और इसके बाद आपको दोस्तों सर्च वाले ऑप्शन में यहाँ पे आपको लेके जाएगा। और यहाँ पर आपको सब दोस्तों सिंपल तरीके से सर्च करना है F R P file, F R P file आपको यहाँ पर सर्च करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है dot com slash bypass, ये जो है वो दोस्तों ये जो आ चुका है, इसको आपको टच कर देना है। इसको टच करने के बाद यहाँ पर आपका ये लोडिंग होगा और लोडिंग होने के बाद यहाँ पर आपको इस तरह से आपका ये लोडिंग होगा। लोडिंग पूरा होने देना है आपको, नेट ऐप्स में आपको प्रॉपर रखना है जो जल्दी होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर सबसे ऊपर में आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर से देखने को मिलेगा सेट लॉक स्क्रीन, इसको आपको टच करना है दोस्तों। तो यहाँ पर आप पैटर्न पिन जो भी यहाँ पे लगा सकते हैं, तो पैटर्न हम यहाँ पे लगाते हैं। और यहाँ पर आपको ये जो लॉक स्क्रीन दोस्तों, इस कुछ भी आपको यहाँ पे ड्रॉ करना है जो आपको इजी तरीके से याद रहे। और उसके बाद आपको यहाँ पे कंफर्म कर देना है दोस्तों। और ये आपका ट्रिक वर्क किया कि नहीं, इसको चेक करने के लिए पावर ऑन ऑफ बटन को प्रेस करेंगे, फिर ऑन करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे लॉक आपका लग चुका है। तो हंड्रेड परसेंट दोस्तों ये ट्रिक जो है आपका यहाँ पे वर्क किया है, इसको स्किप कर देना है। और यहाँ पर आपको बैक फुल्ली आपको यहाँ पर बैक चल जाना है, यहाँ पर आपको बैक चल जाना है दोस्तों, बैक चल जाना है यहाँ। और यहाँ पर आपको फिर से यहाँ पर जो है वाईफाई को यहाँ पर आपको कनेक्ट करना है। इस तरह से यहाँ पर वाईफाई को आपको यहाँ पे कनेक्ट करना है। आपको वाईफाई को कनेक्ट करेंगे, फिर से आपको जो है इस तरह से आपका ये थोड़ा सा टाइम लेगा। और उसके बाद आपके यहाँ पर डोंट कॉपी का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको जाना है। और डोंट कॉपी यहाँ पर जाने के बाद इस तरह से आपका चेकिंग इन्फो लेगा। चेकिंग इन्फो यहाँ पर लेने के बाद मेल आईडी का जो ऑप्शन है वहाँ पर आ जाएगा दोस्तों। वो आने के बाद यहाँ पर नीचे में देख सकते हैं स्किप का जो ऑप्शन है सक्सेसफुली आ गया है, यहाँ पर आपको कर देना है। और यहाँ पर आपको करने के बाद यहाँ पर आगे आपको ले जाएगा और आपको यहाँ पे एक्सेप्ट करना है दोस्तों। एक्सेप्ट यहाँ पर करने के बाद यहाँ पर आपका सेट है तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है और यहाँ पर आपको ओके कर देना है। तो अब जैसे यहाँ पे आप ओके करेंगे दोस्तों, आपका कुछ देर यहाँ पे टाइम ये लेगा और यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है फिर से। और बैक बटन किस तरह से चाहिए वो बोल रहा है, फिर आपको यहाँ पर नेक्स्ट यहाँ पर करना है। तो इस तरह से दोस्तों बड़ी आसानी से आप देख सकते हैं घर बैठे जो है वीवो वाई ट्वेल्व एस का Frp आप घर बैठे अनलॉक कर सकते हैं।